सो गाइस अगर आप लोग प्ले स्टोर से अपने फ़ोन में कोई भी एप्लीकेशन को डाउनलोड या फिर अपडेट कर रहे हैं और आप लोगों को जिस टाइप का एरर शो करता है जिसमें लिखा रहता है looks like another app is blocking access to Google Play और भी कुछ ज़्यादा ही, तो बेसिकली इसको कैसे आप लोग फिक्स करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करते उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो देखिए सिंपल आप लोग क्या करें, अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करेंगे, देन आप लोग को ऐप्स पे क्लिक करना होगा। उसके बाद हम ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे आप लोग को गूगल प्ले स्टोर सर्च कर लेना होगा। तो यहाँ गूगल प्ले स्टोर, इस पर हम क्लिक करते हैं। सिंपल आप लोग को गूगल प्ले स्टोर का एक बार डाटा क्लीन कर लेना है और कैचे क्लीन कर लेना है। सिंपल आप लोग को यह दो मेथड को यूज़ करना है, डाटा क्लीन और क्लियर कैचे। देन आप लोग फिर से ट्राई करेंगे, आप लोग की प्रॉब्लम 100% यहाँ पे फिक्स हो जाएगी। काफ़ी लोगों का ये डाउट रहता है कि अगर हम गूगल प्ले स्टोर का डाटा क्लीन करते हैं तो जो एप्लीकेशंस हमने इंस्टॉल किया कहीं वो तो डिलीट नहीं हो जाएगी। देखिए वो सब सेफ रहती, वो डिलीट नहीं होती। सिंपल आप लोग यह मेथड को यूज़ कर लीजिएगा, डेफिनेटली प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.